नमस्कार, मैं हूं अंजना और आप देख रहे हैं the khabardar news. चलिए बढ़ते हैं एक खास खबर की ओर। रक्षाबंधन पर शहीद की पत्नी के कदमों में भाइयों ने बिछाई हथेलियां। मध्य प्रदेश के रतलाम में रक्षाबंधन के मौके पर भाई बहन के प्यार की अनोखी तस्वीर देखने को मिली, जहां शहीद की पत्नी के कदमों में भाइयों ने हथेली बिछाई। यहां शहीद सपूत कन्हैयालाल जाट के राष्ट्रीय शक्ति स्थल का लोकार्पण किया गया। इस मौके पर वीरांगना बहनों के पैरों तले युवा भाइयों ने अपनी हथेलियां बिछा दी। इस दृश्य को जिसने देखा वो बस देखता ही रह गया। बुधवार को रक्षाबंधन के मौके पर शहीद पति की तस्वीर हाथ में लिए वीरांगना सपना हथेलियों पर पैर रखते हुए पहुंची और प्रतिमा का अनावरण किया। पति की प्रतिमा देखते ही सपना उसे लिपटकर रो पड़ी। परिजन ने उन्हें चुप कराया। आंसू पोंछते हुए बोली, ऐसा लग रहा है कि शहीद समरसता मिशन के भाइयों ने मुझे मेरा जीवन, मेरा पति लौटा दिया है। कन्हैयालाल जाट 21 मई 2021 को सिक्किम में शहीद हुए थे। बता दें, शहीद कन्हैयालाल ने 21 मई 2021 में सिक्किम में अपना सर्वोच्च बलिदान दिया था। गुनावद के सपूत कन्हैयालाल जाट 21 मई 2021 को सिक्किम में शहीद हुए थे। इनकी दो बेटियां किंजल और आराध्या हैं। इस राष्ट्र शक्ति स्थल का निर्माण 4 लाख के जन सहयोग से किया गया है। लांस नायक कन्हैयालाल जाट की प्रतिमा का अनावरण शहीद समरसता मिशन के संस्थापक व राष्ट्रीय संयोजक मोहन नारायण ने शहीद की पत्नी वीरांगना सपना जाट और वीर माता पिता से 31 जुलाई को क्रांतिकारी शहीद उधम सिंह के बलिदान दिवस पर वादा किया था कि रक्षाबंधन पर प्रतिमा लगाई जाएगी। समाज के सहयोग से इसे तय समय में पूरा कर दिया जाएगा। खबरों में अब तक ले बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात एक ऐसी ही प्रमुख खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।